Hello friends, welcome back to my channel triple K kashishkikahaniyan। Friends, ठंड जो है बढ़ती ही जा रही है और बहुत ठंड लगती है मुझे भी। सो, आपके शहर में ठंड है या नहीं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज जो है, आज भी मैं आपको विंटर्स की एक स्पेशल डिश, एक स्पेशल रेसिपी सिखाने वाली हूँ। ये जो है वो मुझे तो ऐसे लगता है कि शायद sindhi लोग बनाते हैं, मुझे पता नहीं आप लोग बनाते हैं कि नहीं, लेकिन हम सिंधियों के घर में तो ये बहुत बनता है, sardiyon में बनता है। तो इसका नाम है gud ka vada। यस, वड़ा पाव वाला वड़ा नहीं, <laughs> gud ka vada। Gud ka vada जो है वो हम लोग खाना वाना खाने के बाद जब हमें गुड़ खाने की क्रेविंग्स होती है sardiyon में, तो हम ये वड़ा खाते हैं, जो कि इतना हेल्दी, इतना टेस्टी, इतना यमी होता है ना। तो चलिए आज मैं आपको गुड़ के वड़े की recipe देती हूँ और इसे बनाइए और इन्जॉय कीजिए। तो फ्रेंड्स, वड़ा बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए होगा? हमें चाहिए होगा गेहूं का आटा, घी और हमें चाहिए होगा गुड़। और ये जो गोटा है नारियल का, इसको मैंने इस तरीके से कद्दूकस कीजिए या फिर मिक्सर में छोटे-छोटे टुकड़े काट कर पीस लीजिए। हमें चाहिए होंगे काजू, बादाम, किशमिश, पिस्ता भी अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं। हमें चाहिए होगी इलायची पीसी हुई, खसखस, गोंद को इस तरीके से मैंने बिल्कुल बारीक फ्रेंड्स पीस लिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं recipe. सबसे पहले मैं क्या करूँगी, एक प्लेट में मैं इन सबको मिक्स कर दूँगी, जैसे कि खसखस, इलायची इतनी सारी नहीं डलेगी फ्रेंड्स, थोड़ी सी डलेगी, इलायची, सारे ड्राई फ्रूट्स और ये जो मैंने गोटा किया था ना, इन सबको मैं मिक्स कर दूंगी अच्छे से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने घी ले लिया है, एक कटोरी अगर मैं घी लूँगी तो उसमें थ्री फोर्थ कटोरी मैं आटा डालूँगी। तो ये देखिए मैंने आटा और घी ले लिया है गरम करके और मैंने इसे भुनना स्टार्ट कर दिया है। हमें उतना घी लेना है कि वो थोड़ा सा तैरने लगे, घी, उतना घी हमें लेना है। ये देखिए इस तरीके से। अब मैंने इसे भुनना स्टार्ट कर दिया है फ्रेंड्स, और इसको भुनते भुनते मैं जो है इसमें डालूंगी एक से दो चम्मच गोंद। ये जो गोंद मैंने पीसी थी ना फ्रेंड्स, वो मैं इसमें ऐड कर लूँगी। दो चम्मच मैंने ऐड कर लिया है, आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं अगर आप गोंद खाना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं तो। आटे के संग में गोंद को हमें भुन लेना है और आटे के संग में गोंद हमारी अच्छे से फ्राई हो जाएगी। ये देखिए ये फूल सी गई है, इसका मतलब ये अच्छे से फ्राई हो गई है गोंद इसमें।
तो ये देखिए मैंने आटे को सिम पर भुन लिया है और ये ब्राउन हो चुका है। इस तरीके का ब्राउन कलर हमें करना है इसे सिम पर भुनते भुनते। और इस, ये जो कलर है अच्छे से आ गया है, खुशबू भी बहुत अच्छी आ गई है। अब जो है, जो मिक्सचर मैंने तैयार किया था ना, ड्राई फ्रूट वाला, खसखस वाला और ये गोटे वाला, वो मैं इसमें मिक्स कर दूँगी। और दो से तीन मिनट तक मैं इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी इसमें, ताकि सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएँ। अब जो है गैस को मैं ऑफ़ कर दूँगी। ये देखिए ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। इसे कर दूँगी मैं साइड में। अब जो है देखिए फ्रेंड्स, मैंने एक बहुत बड़ा टुकड़ा गुड़ का लिया, उसे मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट दिया है ताकि उसे मेल्ट करना इजी रहे। कढ़ाई मैंने ली है, उसमें मैं हल्का सा पानी छिड़कूंगी ताकि गुड़ जो है वो चिपके ना इस पर। और पानी छिड़कने के बाद जो टुकड़े मैंने गुड़ के किए हैं वो सारे मैं इसमें डाल दूंगी। ये देखिए इस तरीके से सारे टुकड़े मैंने इसमें डाल दिए हैं। अब फ्रेंड्स इसे कंटिन्यूसली हमें चलाना है, छोड़ना नहीं है ताकि ये नीचे चिपके ना और ऐसा ना हो कि नीचे से ब्राउन हो तो जाए ऊपर पके ना, तो इसे हमें कंटिन्यूसली हिलाना है। कंटिन्यूसली हिलाते हिलाते फ्रेंड्स ये देखिए एक टाइम पर ऐसा स्टेज आ जाएगा कि ये गुड़ जो है मेरा सारा मेल्ट हो चुका है, बट ये अभी पका नहीं है, इसमें थोड़ा ब्राउन कलर आना बाकी है। मैं सिम पर इसे कर रही हूँ, बिल्कुल स्लो आंच पर। फ्रेंड्स गुड़ को पका है कि नहीं चेक करने के लिए मैं आपको एक ट्रिक बताती हूँ। मैंने एक कटोरी ली है, उसमें पानी लिया है और अब जो है गुड़ के जो मैं है इसमें ड्रॉप्स डालूंगी। ये जो मेरा ब्राउन हो चुका है थोड़ा सा, ये ड्रॉप्स मैं इस कटोरी में डालूंगी। ये देखिए इस तरीके से। अब मैं अपने हाथों की हेल्प से, उंगलियों की हेल्प से चेक करूंगी कि ये इसमें क्रंच आया है कि नहीं, ये क्रिस्पी हुआ है कि नहीं, ये सॉफ्ट नहीं होना चाहिए फ्रेंड्स, इसमें एक क्रंच आना चाहिए टूटने पर। तो ये देखिए ये मैं चेक कर लेती हूँ, ये यस ये टूट रहा है इजीली और इसमें क्रंच आ चुका है। मैं एक बार और कंफर्म कर लेती हूँ। ये देखिए एक बार और मैंने डाल दिया है, ये देखिए। और इसको मैं हाथ उंगलियों से इस तरीके से तोड़ूंगी तो इसमें क्रंची आवाज़ आई। यस ये क्रंची हो चुका है। दैट मीन्स कि हमारा गुड़ टोटली पक चुका है। अब हमें फ्रेंड्स फटाक से इसमें वो जो मिक्सचर हमने रेडी किया था ना वो मिक्स करना है और क्विकली इसको मिक्स देना है क्योंकि ये जल्दी से ड्राई हो जाता है, क्योंकि इसे हमें बेलना है। छोटे टुकड़ों में भी आप बेल सकते हैं। मेरे पास कोई हेल्पर नहीं था तो मैंने जल्दी से इसको फैलाकर एक बड़ा सा टुकड़ा बेल लिया है, पतला सा। आपको बहुत क्विकली ये सब करना है क्योंकि ये बहुत क्विकली ड्राई होता है। सो मैंने ये बड़ा सा जो है इसका रोटी जैसा बड़ा सा बेल लिया है, सारा का सारा जो मिक्सचर था वो डाल के, और ये वड़ा मेरा रेडी हो चुका है। देखिए फ्रेंड्स ये दिखने में कितना प्यारा लग रहा है, कितना सुंदर इसका कलर आया है। और sardiyon में जब भी मैं खाना खाती हूँ और मुझे गुड़ खाने की क्रेविंग्स होती है तो मैं ये वड़ा खाती हूँ। और पाँच दस मिनट के बाद ये इजीली निकल भी जाएगा आपके स्लैब से।
तो ये देखिए ये निकल रहा है और मैं इसको स्टोर कर लूँगी। ये ट्रांसपेरेंट पॉलीथीन्स लगा के और छोटे-छोटे टुकड़े करके इसको मैं स्टोर कर लूँगी। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आई हो तो आपको क्या करना है, आपको याद है ना, मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब।